A news update sponsored by RS Academy, second floor, Rama Govind Palace, Sirmaur Chauraha, Rewa.
नमस्कार, Vindhyatimes में आपका स्वागत है। रीवा EOW की टीम ने सीधी जिले में रिश्वतखोर बीएमओ को गिरफ्तार किया है। टीम ने जिले के रामपुर नेकिन के block medical officer doctor Prashant Tiwari को 20,000 की रिश्वत लेते हुए पकड़ा है। डॉक्टर प्रशांत तिवारी ने एक ग्रामीण की मौत होने पर उसके परिजनों को पीएम रिपोर्ट जारी करने के बदले घूस ली। ग्राम चोभरा के सुरेश यादव की 18 अगस्त को पानी में डूबकर मौत हो गई थी, जिस पर शासन द्वारा पानी से डूबने पर मृत्यु होने पर परिजनों को 4 लाख राहत राशि दिए जाने का प्रावधान है, जिसके लिए डॉक्टर के द्वारा बनाई गई पीएम रिपोर्ट की आवश्यकता होती है। Doctor Prashant Tiwari block medical officer Rampur Naikin द्वारा पीएम रिपोर्ट नहीं बनाई जा रही थी और पीएम रिपोर्ट तैयार कर देने के बदले रिश्वत की राशि 50,000 रुपए की मांग की जा रही थी, जिस पर राजेश यादव ने अपनी पहली किश्त 20,000 रुपए आरोपी डॉक्टर प्रशांत तिवारी को देने गया तो डॉक्टर द्वारा प्रमोद कुशवाहा, जो कि डॉक्टर के घर पर खाना बनाता है, उसको पैसे देने की बात कही। जैसे ही फरियादी प्रमोद कुशवाहा को रुपए दिए, तभी EOW की टीम ने आरोपी को रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। आरोपी doctor Prashant Tiwari block medical officer Rampur Naikin एवं प्रमोद कुशवाहा को गिरफ्तार कर लिया है और आगे की कार्यवाही चल रही है।
A news update sponsored by RS Academy, second floor, Rama Govind Palace, Sirmaur Chauraha, Rewa.